हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको गरम मोजे बनाना सिखा रही हूँ। इनको बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इनको बनाने के लिए मैंने चार कपड़े लिए हैं। दो मैंने एक कलर के कपड़े लिए हैं और दो मैंने एक कलर के कपड़े लिए हैं। और इन्हीं के बराबर से मैंने फोम कट किया है दो टुकड़ों में, ये आप देख सकते हैं। आप कोई भी कॉटन कपड़ा या गर्म कपड़ा ले सकते हैं। तो अब मैं आपको मेजरमेंट दिखा रही हूँ। इसकी लंबाई मैंने ग्यारह इंच रखी है और चौड़ाई भी मैंने ग्यारह इंच ही रखी है। अब इसके बाद देखिए, एक कपड़ा हम ऊपर वाला लेंगे और एक कपड़ा नीचे वाला लेंगे और इनके बीच में फोम को रख देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, कपड़े की सीधी साइड आपको ऊपर की तरफ रखनी है। ये सीधी साइड है और ये उल्टी साइड है। और अब हम इसको ऐसे रखेंगे और इसके ऊपर हम ऊपर वाला कपड़ा रखेंगे। तो ये सीधी साइड है और नीचे की तरफ उल्टी साइड है। बिल्कुल बराबर करके हम इसको ऐसे रख देंगे। अब इसके बाद देखिए इसी तरीके से हम इनको भी रख लेंगे। और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी, आप इनको पुराने कपड़े से भी बना सकते हैं, नए कपड़े से भी बना सकते हैं, लेकिन कपड़ा आपको गर्म लेना है या फिर कॉटन कपड़ा लेना है। तो देखिए मैंने इस तरीके से रख लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इनके ऊपर सिलाई लगाएंगे, इस तरह से हम सिलाई लगाएंगे। ये देखिए। तो चलिए मैं आपको मशीन पे सिलाई लगाना सिखा देती हूँ। तो ये देखिए एक साइड में सिलाई लगा ली है, अब हम दूसरी साइड से सिलाई लगाएंगे। और इस तरह से मैंने दोनों पे सिलाई लगा के कंप्लीट कर ली है, ये आप देख सकते हो। और इस पे भी मैंने इसी तरीके से सिलाई लगा ली है। अब हम इनको उल्टी साइड से रखेंगे, ये देखिए इस तरीके से रखेंगे और दोनों को बराबर करके ऐसे रखेंगे। और जो भी साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा या फोम वगैरह है उसकी हम कटिंग कर देंगे। और इसके बाद देखिए हम एक पीस लेंगे और इसकी लंबाई है साढ़े दस इंच और इसकी चौड़ाई है दस इंच। तो साढ़े दस इंच हमारी लंबाई होगी और दस इंच हमारी चौड़ाई होगी। तो अब हम इसको ऐसे मोड़ेंगे इस तरीके से और यहाँ पर हम एक निशान लगाएंगे साढ़े छः इंच पे।
और इसके बाद यहाँ पर हम लगाएंगे सवा इंच पे। यहाँ पर भी सवा इंच पे लगाएंगे। आप चाहो तो इस निशान को एक इंच पे भी लगा सकते हो। और यहाँ से हल्की सी गुलाई देते हुए हम इसकी कटिंग करेंगे। इसके बाद हम इसको ऐसे बराबर रखेंगे और यहाँ पर हम इसे मार्किंग कर देंगे। इसके बाद हम इसको ऐसे खोल के रखेंगे। इसके बाद हम एक ओरेव कपड़े की पट्टी लेंगे और इसको हम ऐसे बराबर रखेंगे, ये देखिए, और इस पे हम सिलाई लगाएंगे। और अब हम उल्टी साइड में ऐसे मोड़ते हुए इसकी पाइपिंग बना लेंगे, ये देखिए। तो देखिए पाइपिंग लगा के हमने कंप्लीट कर ली है, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद देखिए हम इसको ऐसे मोड़ेंगे और यहाँ पर हम इस पे सिलाई लगाएंगे। यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको ऐसे क्रॉस करेंगे और इस पे सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ पे आपको डबल सिलाई लगानी है। और जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी कटिंग करेंगे। और अब हम इसको ऐसे बीच सेंटर से मिलाते हुए ऐसे देखिए इस तरीके से, और यहाँ पे हम अंगूठे का शेप देंगे इसमें। आप चाहो तो इसको सिंपल भी बना सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर अंगूठा वाला बना रही हूँ। तो इस तरह से मैं इस पे सिलाई लगा लूँगी। ये देखिए अब हम इसको सीधा करेंगे। तो इस तरह से मैंने ये सीधा कर लिया है, आप देख सकते हो। तो ये रेडी हो गया है।
अब इसी तरीके से हम दूसरे वाले को भी तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये मैंने इस तरह से इसको भी करना है। तो ये मैंने दोनों तैयार कर लिए हैं। आप देख सकते हैं कितने सुंदर लग रहे हैं और बनाने में बहुत ही आसान है। आप इनको आसानी से बना सकते हो और पहनने के बाद में आप देख सकते हो कितने सुंदर लग रहे हैं और बहुत ही मतलब ये सॉफ्ट और आरामदायक रहते हैं। घर में पहनने के लिए बहुत ही परफेक्ट हैं। तो ये आप देख सकते हो दोनों। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you.